उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। आइए हम बात करते हैं इस वीडियो में आकलन के बारे में। We are going to talk about assessment कि असेसमेंट क्या होता है, आकलन क्या होता है। देखिए, सबसे पहले आप एक परिभाषा देखिए, परिभाषा से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। परिभाषा में क्या कहा गया, परिभाषा हुबा और फ्रिड के अनुसार आकलन क्या है। आकलन सूचना संग्रहण मतलब ग्रहण तथा उस पर विचार विमर्श करने की प्रक्रिया है। आकलन को क्या कहा गया कि सूचना को संग्रहण और उस पर विचार विमर्श करने की प्रक्रिया है, जिससे क्या होगा कि जिन्हें जिन्हें हम विभिन्न माध्यमों से प्राप्त करके ये जान सकते हैं कि विद्यार्थी क्या जानता है, क्या समझता है, और विद्यार्थी अपने शैक्षिक अनुभवों से प्राप्त ज्ञान को परिणाम के रूप में व्यक्त कर सकता है, जिसके द्वारा हम छात्र के अधिगम में वृद्धि होती है। तो ये डेफिनेशन दिया था हुबा और फ्रिड के अनुसार, जो कि समझ में बहुत कम आएगा अगर हम इसको प्रैक्टिकली ना समझे तो। अब प्रैक्टिकली क्या होता है, प्रैक्टिकली समझिए इस चीज़। इन्होंने कहा कि आकलन क्या है, आकलन सूचना संग्रहण तथा उस पर विचार विमर्श करने की प्रक्रिया है, जिससे के माध्यम से हम ये जानेंगे कि विद्यार्थी क्या जानता है और क्या समझता है। ये चीज़ें क्यों कही गई। अब आइए थोड़ा सा प्रैक्टिकल समझते हैं। मान लीजिए आप क्लासरूम में गए हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए और आप बच्चों को प्लस करना सिखा रहे हैं, यानी कि जोड़ना सिखा रहे हैं। आपने बच्चे को कुछ इस प्रकार का प्रश्न दिया और बच्चे ने प्रश्न को हल कर लिया, इसको सम किया तो एट प्लस जीरो उसने एट लिख दिया और वन प्लस टू उसने थर्टी एट लिख दिया। बहुत सरलता से उसने कर लिया। सिमिलरली अगर हम इसकी बात करें तो फोर प्लस टू सिक्स और सात प्लस छः उसने आराम से थर्टीन लिख दिया। तो उस बच्चे ने ऐसा कर लिया। तो आपका ये लगा कि चलो इस प्रकार के प्रश्न तो बच्चे कर सकते हैं। आपने थोड़ा सा प्रश्न और ट्विस्ट कर और इस बार आपने बच्चे को ये प्रश्न दिया कि ये प्रश्न करो। तो बच्चे ने कैसे प्रश्न किया, नौ एक दस, यहाँ पे दस लिख दिया और यहाँ पे फाइव प्लस सेवन उसने यहाँ पे ये कर दिया। तो इससे आपको ये अंदाज़ा होगा कि बच्चे को साधारण प्रश्न तो आते हैं, लेकिन कैरी वाले जो एक कैरी लेके करते हैं वो प्रश्न नहीं आते हैं। तो आप इस माध्यम से आपका आपने आकलन किया, असेसमेंट किया, आपने सूचना ग्रहण किया कि बच्चों को साधारण प्रश्न तो आते हैं, जैसे तीन प्लस तीन यहाँ पे छः और पाँच प्लस तीन यहाँ पे आठ, इनको ये प्रश्न तो आता है, लेकिन इस तरह के प्रश्न जो कैरी लेने वाले हैं, जो आगे जोड़ने वाले हैं, हासिल लेने वाले, उस प्रकार के प्रश्न नहीं आते हैं। तो क्लासरूम में आपको ये एक्टिविटी करने से क्या समझ में आई कि बच्चे को क्या पता है और बच्चे क्या जानते हैं, क्या समझते हैं और कैसे अपने परिणामों को व्यक्त करते हैं। दरअसल इसी संपूर्ण प्रोसेस को यह जानना कि बच्चों का पूर्व ज्ञान क्या है, वो क्या क्या जानते हैं और आगे उन्हें कहाँ से पढ़ाना है और कैसे पढ़ाना है, इसी को जानना, इसी के बारे में सूचना ग्रहण करना वास्तव में आकलन कहलाता है। अब इस डेफिनेशन को और बेहतर से समझा जा सकता है कि हुबा और फ्रिड ने क्यों कहा था आकलन क्या है, सूचना संग्रहण करना तथा उस पर विचार विमर्श की प्रक्रिया है, जिन्हें हम विभिन्न माध्यमों से प्राप्त करके ये जान सकते हैं कि विद्यार्थी क्या जानता है, समझता है और अपने शैक्षिक अनुभवों से प्राप्त ज्ञान को परिणाम के रूप में व्यक्त कर सकता है। इससे क्या होगा, जिसके द्वारा छात्र के अधिगम में वृद्धि होती है। ठीक है, तो यह वास्तव में परिभाषा हो गई। परिभाषा की तरफ नहीं चलेंगे हम, सीधे आपको असेसमेंट का अर्थ बताते हैं कि वास्तव में आसान से शब्दों में असेसमेंट होता क्या है। असेसमेंट आकलन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम यह ज्ञात हमें यह ज्ञात होता है कि बच्चा अधिगम को किस स्तर तक सीखा है या किस स्तर तक अधिगम को ग्रहण करने में समर्थ रहा है। ये आसान से शब्दों में हो गई। आप एक लाइन और जोड़ सकते हैं यहाँ पे कि आकलन के द्वारा अधिगम की उपलब्धियों का पता चलता है कि अधिगम बच्चे ने कहाँ तक उपलब्धि हासिल करी, कहाँ तक सीखा। तो ये आसान शब्दों में हो गया अधिग आकलन का अर्थ। ठीक है, एक बार फिर से रिपीट कर ले, आकलन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम यह ज्ञात हमें यह ज्ञात होता है कि कोई बच्चा अधिगम को यानी कि सीखने को किस स्तर तक सीखा है और किस स्तर तक अधिगम को ग्रहण करने में समर्थ रहा है। ठीक है, तो यह हो गई बात असेसमेंट की। असेसमेंट से और क्या-क्या चीज़ें होती हैं, अगर आपसे मैं पूछ दूँ कि असेसमेंट ज़रूरी क्यों है और असेसमेंट करता एक शिक्षक क्यों करता है, असेसमेंट की आकलन की आवश्यकता क्यों है, तो देखिए आकलन बालक के अधिगम का मूल्यांकन करती है कि बालक ने कितना सीखा। अधिगम में हुई कठिनाइयों का आकलन द्वारा पता लगाया जा सकता है कि बच्चों के कहाँ सीखने में कठिनाई है। आकलन की प्रक्रिया शिक्षक के लिए भी लागू होती है, एक शिक्षक को भी अपने आप में आकलन करना है। इस प्रक्रिया के द्वारा यह पता चलता है कि एक शिक्षक बच्चे को किस स्तर तक अधिगम कराने में सफल रहा। समझ में आई बात? अगर बच्चा सीख पाया तभी तो ये आकलन करके आप समझ सकते हैं कि एक टीचर ने कैसे पढ़ाया, उसको किस स्तर तक उसने पढ़ा दिया बच्चों को। ठीक है, एक शिक्षक किस स्तर तक अधिगम कराने में सफल रहा, बच्चे को किस स्तर तक ज्ञान देने में सफल हुआ, यह बातों की जानकारी आकलन के द्वारा ही होती है। अब ये डेफिनेशन हमने ऑलरेडी देख लिया है। आकलन के बारे में देखिए उद्देश्य क्या होता है, क्यों आकलन किया जाता है, फिर से वही पॉइंट रिपीट होंगी कि आकलन के द्वारा बालकों के प्रगति का स्तर पता लगाया जाता है। देखिए ये बिल्कुल समझने वाली बात है। मैंने आपसे कहा ना कि वो एग्जाम्पल्स कि आप ये जानना चाहते हैं कि बच्चों ने कहाँ तक सीखा, अब आप किस माध्यम से जानते हैं ये आपके ऊपर है, आप प्रैक्टिकल किस तरह से उनसे बच्चे से आप परिणाम जानते हैं ये आपके ऊपर है। तो बस अधिगम का उद्देश्य बड़ा आसान है कि यह जानना कि बालक में अधिगम सॉरी आकलन का उद्देश्य बड़ा आसान है कि आकलन के द्वारा बालकों की प्रगति का स्तर कि कितने तक वो हैं, छात्रों के विकास के निरंतर गति देती है। जब आप बीच-बीच में चेक करेंगे कि बच्चों को ये समझ में आया कि नहीं आया तो उसी हिसाब से आगे पढ़ाएंगे। बालकों में योग्यता, कुशलता, क्षमता तथा गुणवत्ता आदि गुणों का पता लगाया जाता है और शिक्षक की कुशलता एवं सफलता का भी पता लगता है आकलन के द्वारा कि शिक्षक कितना सफल हुआ, और आकलन के द्वारा अध्ययन एवं अध्यापन दोनों को प्रभावशाली बनाया जाता है। समझ में आई? बड़ा आसान सा तरीका है असेसमेंट करना। अब आइए मेन पॉइंट यहाँ पे है आकलन के प्रतिमान का क्या मतलब हुआ? आकलन के तीन प्रतिमान यहाँ पे दिए गए हैं। अधिगम के लिए आकलन, असेसमेंट फॉर लर्निंग, अधिगम का आकलन, असेसमेंट ऑफ लर्निंग, और अधिगम के रूप में आकलन। ठीक है दोस्तों, तीनों का मतलब क्या है समझना बहुत ज़रूरी है, काफ़ी बार आपसे प्रश्न ये पूछा गया। तो देखिए सबसे पहला आपका क्या है, अधिगम के लिए आकलन। कोई चीज़ सीखने के लिए आप आकलन करते हैं। जो मैंने अभी एग्जाम्पल दिया प्लस वाला, तो वो था सीखने के लिए आकलन। मतलब आप किसी बच्चे को कुछ सिखा रहे हैं, अगर बीच में वो कमी बेशी है तो आप उसको आकलन करेंगे, पता लगाएंगे और फिर उसके बाद दोबारा से उसको सिखाएंगे। तो ये हो गया सीखने के लिए आकलन, अधिगम के लिए आकलन। आकलन के दौरान, आकलन के बाद उसको सिखाना है कि नहीं ये गलत है, ये सही है, आपने उसे सिखाया। दूसरा अधिगम का आकलन, मतलब आप जो आपके एग्ज़ाम्स होते हैं लास्ट में पेपर होता है, जो ईयरली टेस्ट होता है या फिर ईयरली एग्ज़ाम्स होता है, वो वास्तव में इस कैटेगरी के अंदर आता है। अधिगम के लिए आकलन, आपने पूरे साल उसको पढ़ाया, इस क्रिया के बाद अधिगम के लिए आकलन के बाद पूरे साल आपने पढ़ाया और लास्ट में आप ये चेक कर रहे हैं कि उसने कितना सीखा, आपने जो पढ़ाया उसका आकलन कर रहे हैं कि उसने कितना सीखा। तो जब आपने अधिगम के बाद से उसका आकलन कर रहे हैं कि कितना सीखा, उस सीखने का आकलन करेंगे तो वह आएगा अधिगम का आकलन। ठीक है, अधिगम के लिए आकलन और अधिगम का आकलन। अच्छा, ये दोनों चीज़ें कौन करेगा? शिक्षक करेगा, ऑब्वियस सी बात है। अधिगम के लिए आकलन और अधिगम का आकलन, ये दोनों शिक्षक का कार्य है, शिक्षक करेगा, शिक्षक इसमें प्रमुख भूमिका में है। लेकिन तीसरा आप देखेंगे अधिगम के रूप में आकलन, मतलब आपको सीखने के रूप में असेसमेंट एज लर्निंग, मतलब सीखने के रूप में। अब इसमें आपको खुद का आकलन करना है। इसमें मोस्टली जो विद्यार्थी हैं वो खुद का आकलन करेंगे सीखने के लिए कि हम कहाँ तक सीखे। इसी को कहते हैं सीखने के लिए आकलन, सीखने के रूप में आकलन। ये खुद विद्यार्थी करेंगे, उनके क्लासमेट्स करेंगे, उसके सहपाठी करेंगे, उसके फैमिली मेम्बर्स करेंगे, और अगर ज़रूरत पड़ती है तो वो शिक्षक के पास जाके अपना स्वयं आकलन कराएंगे। यानी कि यह आकलन में प्रमुख कौन है? विद्यार्थी है। वो खुद को सीखने के रूप में आकलन करेगा कि मैं कितना और सीख चुका हूँ। तो ये मुख्य बातें हैं इन तीनों पॉइंट के हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। अधिगम के लिए आकलन मतलब सीखने के लिए आकलन करना, अधिगम का आकलन आपने कंप्लीट कितना सीखा, लास्ट में इसका रिजल्ट देने के लिए आकलन करना, और अधिगम के रूप में आकलन करना कि स्वयं में मैंने कितना सीखा, मुझे और कहाँ तक जाना है और कैसे पढ़ना है। तो ये स्वयं में अधिगम के रूप में आकलन करना, ये तीन बातें हो गई अधिगम के रूप में आकलन। तो ये हो गया आकलन के प्रतिमान। दोस्तों उम्मीद है चीज़ें समझ में आई होंगी। अब एक लास्ट पॉइंट रह गया है आकलन के प्रकार। आकलन के प्रकार दो प्रकार के होते हैं, रचनात्मक आकलन, योगात्मक आकलन। इंग्लिश में बात करें तो फॉर्मेटिव असेसमेंट, समेटिव असेसमेंट।
देखिए अलग अलग तौर पे आप देखेंगे तो उसके अलग अलग प्रकार होंगे, लेकिन मुख्यतः यहाँ पे आकलन के दो प्रकार जो कि इंपॉर्टेंट है, अक्सर आपसे पूछा जाता है, रचनात्मक आकलन और योगात्मक आकलन। ठीक है, तो एक इसके बारे में हम अगला वीडियो में एक एक करके पढ़ेंगे, क्योंकि स्वयं में एक विस्तृत टॉपिक है। रचनात्मक के बारे में पढ़ना, योगात्मक के बारे में पढ़ना, फिर इन दोनों की तुलना करना, इनके मध्य अंतर बताना, ये स्वयं में एक विस्तृत टॉपिक है, तो इसको हम दूसरे वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। तो अगर आपसे प्रश्न ये पूछा जाता है कि आकलन क्या है, कि आकलन किसे कहते हैं, तो उम्मीद करते हैं आकलन के अर्थ के तौर पे आप लिख सकते हैं इसको असेसमेंट क्या है, और ठीक है, आप थोड़े से इसको और एक्सप्लेन कर सकते हैं इस प्रकार से आकलन क्यों क्यों किया जाता है, आकलन की ज़रूरत क्या होती है, और आकलन की परिभाषा आप हुबा और फ्रिड के अनुसार दे सकते हैं, और साथ ही साथ आकलन के उद्देश्य आप बता सकते हैं कि आकलन क्यों किया जाता है। आकलन के प्रतिमान की बात की जाए, mode of assessment, this is nothing but mode, mode या फिर मॉडल भी कह सकते हैं, मॉडल ऑफ असेसमेंट। तो आप आकलन के प्रतिमान के बारे में बता सकते हैं, अधिगम के लिए अधिगम का आकलन, अधिगम के रूप में आकलन क्यों किया जाता है, इस पॉइंट को डाल के अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर दीजिएगा, और हम अगली वीडियो में देखेंगे आकलन के प्रकार, रचनात्मक और योगात्मक आकलन के बारे में। दोस्तों चीज़ें आपको समझना है आसान शब्दों में और लिखना है अपने शब्दों में। अब लिखते कैसे हैं वो आपके ऊपर निर्भर करता है। मैं उम्मीद करता हूं कि अगर चीज़ें समझ में आ गई होगी तो आप अपने शब्दों में ज़रूर बेहतरीन तरीके से इस सबको लिख पाएंगे। मुझे खुशी हुई इस वीडियो बना के। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कैसा लगा आपको ये वीडियो। आसान से भाषा में मैंने समझाने की कोशिश करी थी। उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। और हाँ, वीडियो के अंत में आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और चैनल से जुड़िए, और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमेंट में अपना राय ज़रूर दें, ताकि मैं अपने वीडियो का भी आकलन कर सकूं कि मेरे वीडियोस किस स्तर तक जा रहे हैं और चीज़ें समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं। आप भी मेरे वीडियो का आकलन करें और कमेंट में मुझे परिणाम बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।